दोस्तो सब्सक्राइब करें चमतकारी समधान को, प्रेस करें इस बेल को, ताकि आप देख सके वीडियो सबसे पहले गुठे से लेकर हाथ को सिर से उपर पूरा उचा करके कच्चा सूत नाप कर होली का में दहन करें दूसरा, होली की विभूती यानी भस्म यानी राग घर पर जरूर लाए पूरुष इस राग को तिलक के रूपे और महिला इसे अपने गले पर जरूर लगाए इससे धनकी प्राप्ती होती है तीसरा, एक दिन पहले जब होली का जलाई जय तो उसमें भाग जरूर ले इससे जितनी भी बुरी शक्तियां आपके उपर होती है या आपके आसपास होती है वो होली का देहन में बस्म हो जाती है अगर किसी वज़ा से आप रात में होली जलाने के वक्त शामिल ना हो पाएं तो अगले दिन सुबह सूरण निकलने से पहले जलती हुई होली के निकट जये और तीन परिक्रमा करें पोली में अलसी, मटर, चना, गेहु की बालियां, गरना इन में से कुछ भी जरूर डाले चौथा, घर आये हुए महमानों को सौप और मिश्री जरूर खिलाए इससे प्रेमभाव बढ़ता है पाँचवा, सबसे एहम बात ये है कि इस दिन रंग जरूर खेलने चाहिए जीवन में रंग खुशियां लेकर आते हैं और मनुसियत को दूर करते हैं इसलिए इस दिन रंग जरूर खेलने चाहिए जरूरी नहीं कि आप घिले रंगों का इस्तमाल करें आप सूखे और प्राकरतिक रंगों का इस्तमाल भी कर सकते हैं तो दोस्तों ये थे कुछ असान से काम जो आपको होली के दिन जरूर करने चाहिए अपनी समस्य और परिशानी को आज ही दूर करें चमतकारी समधान के टोटके रुपायों से और चमतकारी समधान की बाकी वीडियो के लिए हमारे चैनल चमतकारी समधान को आज ही सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक, कमेंट और शेर करना ना भूले